रामबुतान सैपिंडेसिया परिवार के अंतरगत एक मध्यमाकार का उशुकटिबंधिय फल है। रखा जा सकता है। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी, कौपर प्रोटीन, आयरन पाया जाता है। इस फल में कैलोरी भी काफी कम पाई जाती है। इसके अलावा इसमें एंटियोक्सीडेंट गुन भी मौजूद होते है। रामबुतान के स्वास्थ्य संबंधी फायदे। 1. डायबिटीज की समस्या में रामबुतान फल का सेवन डायबिटीज से आपको दूर रखने में मदद कर सकता है। दरसल रामबुतान फायटोकेमिकल्स से समरिध होता है जिसके कारण इसमें एंटिडायबिटिक गुन पाई जाते हैं जो मदुमेह के खत्रे से आपको बचा सकते हैं। 2. हड्यों के लिए हड्यों के स्वास्थ्य के लिए भी रामबुतान फल के फायदे देखे जा सकते हैं। दरसल रामबुतान में कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है। हड्यों के लिए कैल्शियम सबसे जरूरी तत्व है जो हड्यों के निर्मान और विकास के लिए जरूरी है। 3. पाचन के लिए, रामबुतान खाने के फायदे में पाचन स्वास्थ्य का सुधार भी जुड़ा हुआ है। रामबुतान फल में फाइबर की मात्रा पाई जाती है। फाइबर का सेवन करने से आपकी पाचन क्रिया में सुधार होता है। पाचन क्रिया को सुधारने के अतिरिक्त फाइबर कब्ज की समस्या को भी दूर करने में आपकी मदद कर सकता है. 4. हृदय स्वास्थ्य के लिए रामबुतान फल के फायदे आपको हृदय संबंधी रोगों से भी दूर रखने में मदद कर सकते हैं. दरसल रामबुतान फल प्री बायोटिक फाइबर का एक प्रकार खाद्य पदार्थों की श्रेणी में गिना जाता है. इससे आपके हृदय को स्वस्थ रखने में मदद मिल सकती है. 5. कैंसर की रोक थाम के लिए रामबुतान में एंटी कैंसर गुन पाए जाते हैं. रामबुतान कैलोरी से सम्रिध्ध होता है, जिसका सेवन शरीर में उर्जा की पूर्टी का काम करेगा. 7. वजन घटाने के लिए भी रामबुतान खाने के फाइदे लाबदायक परिनाम दिखा सकते हैं. 8. प्रतिरोधक शमता बढ़ाने के लिए 9. स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए भी रामबुतान को खाने में इस्तेमाल किया जा सकता है. दरसल, रामबुतान में विटामिन A की मात्रा पाई जाती है. विटामिन A एक जरूरी पोशक तत्व है, जो शरीर की प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने में मदद करता है. 9. स्पर्म काउंट बढ़ाने में स्पर्म काउंट बढ़ाने के लिए भी रामबुतान खाने के फाइदे देखे जा सकते हैं. 10. बालों के स्वास्थ्य के लिए यह पोशक तत्व बालों के विकास में मददगार साबित हो सकता है. 11. तवचा के लिए अगर आप भी अपनी तवचा को खूब सूरत बनाए रखना चाहते हैं तो रामबुतान का सेवन आपकी मदद कर सकता है. 12. रामबुतान में विटामिन C पाया जाता है विटामिन C एक एंटी आक्सिडेंट की तरह कार्य करता है. यह तवचा के सूखेपन और मुहसो को दूर करता है और सूर्य की हानिकारक की रनों से तवचा को सुरख्षा प्रदान करता है. रामबुतान के नुकसान रामबुतान में केल्शियम की मात्रा होती है और केल्शियम का अधिक सेवन हृदे रोग का कारण बन सकता है रामबुतान में पोटेशियम की अधिक मात्रा पाई जाती है और पोटेशियम की अधिक मात्रा उल्टी वर डायरिया का कारण बन सकती है अधिक पके हुए रामबुतान फल का सेवन रक्ट शरकरा के स्तर को बढ़ा सकता है जो डाइबिटीज से पीरित लोगों के लिए खतरनाग भी हो सकता है इसके छिलके के निकले हुए अरक का अधिक सेवन करने से शरीर में विशाक्ता स्तर बढ़ सकता है अब तो आप रामबुतान फल के बारे में पूरी तरह से परिचित हो चुके है बहतर स्वास्थे लाब के लिए अब आप रामबुतान को अपनी फ्रूट लिस्ट में शामिल कर सकते है अगर आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली तो लाइप, कॉमेंट, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद